हाँ जी फ्रेंड्स, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਾਰੇ? ਵਧੀਆ ਹੋ? आ, देखो आज पता नहीं क्या हुआ, मैं ये तीसरी बार वीडियो बना रही हूँ, तीसरी बार। कम से कम मुझे डेढ़ घंटा हो गया ये वीडियो को आप तक पहुँचाने के लिए। डेढ़ घंटे से मेहनत कर रही हूँ, कभी कुछ भूल जाती हूँ, कभी कुछ। जैसे मैंने आ, ये वीडियो बनाने लगी, पहले तो ये जो नाम लिखा है ना, ये बिल्कुल ऊपर आ गया फूल के, और फिर सारी वीडियो बन चुकी थी आधा एक घंटा लगा के, और फिर इसको डिलीट करी वीडियो को मैंने, फिर दोबारा बनाई तो उसमें जो आवाज़ होती है ना, जो कि मैंने इसको पहले बोल कर बना ली या कुछ घर पे आवाज़ें वगैरह आ रही होती हैं, उसको मैं बंद करना भूल गई। तो जो मैं अब बोल रही हूँ ना, उसके साथ वो आवाज़ें भी आ रही थी। फिर फिर तीसरी बार अब ये बना रही हूँ। अब भगवान करे अब बिल्कुल ठीक हो जाए। अभी भी हल्का सा नाम जो लिखा है मैंने, फ़ोन नंबर, वो बिल्कुल पास ही आ गया, बिल्कुल ऊपर करना था। तो अब आप देख सकते हो मेरी मेहनत को कि एक डेढ़ दो घंटे में बंदा सुबह सुबह का टाइम वेस्ट करके, ख़राब करके आप तक वीडियो पहुंचा रहा है, तो उसके टाइम की कदर करो आप, और उस पर लाइक कमेंट करके उसे खुश कर दिया करो ताकि उसका हौसला बढ़े, है ना। और अब ये देखो ग्रीन कलर कर रही हूँ मैं, पहले मैंने वाइट, आप मेरी बातों के साथ साथ देख ही रहे होंगे किस तरह मैंने वो उस पर शेडिंग की। अब इस पर मैं वाइट की शेडिंग और ब्लैक की शेडिंग करूँगी लिव्स में। बहुत इजी डिज़ाइन आपके लिए लाई हूँ और बहुत ही आ, जो है फेमस डिज़ाइन, girlish डिज़ाइन है, बहुत बढ़िया डिज़ाइन है। और जिस कलर का जो आ, ये जो कपड़ा होता है उस कलर की आप लिव्स मिलती जुलती डाल सकते हो। और क्या कहते हैं, तो मैं क्या कह रही थी कि मेरा कितना टाइम वो हो गया, मैंने झाड़ू पोछा भी लगा लेना था, बर्तन भी साफ कर देने दे, मेरी सिंक में पूरे बर्तन भरे पड़े हैं, ठीक है। काम करने वाला मैं एक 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 नॉर्मल परिवार से हूँ कि मेरे पास इतनी कैपेसिटी नहीं है कि मैं नौकर चाकर लगा सकूँ, और अगर लगा भी लूँ मान लो औखे सौखे, तो फिर मैं इसलिए नहीं लगाती क्योंकि क्योंकि मैं खुद भी चाहती हूँ कि थोड़ा बहुत काम करती रहूँ, मेरा शरीर चलता रहे, क्योंकि मैं वैसे ही बहुत हेल्दी ही, मतलब थोड़ी वेट मेरा ज़्यादा होता जा रहा है बैठे बैठे, तो मैं सोचती हूँ मेरे हाथ पैर चलते रहे। और बाकी मैं आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ जिसने लाइक नहीं किया, जैसे ही देखते हो वीडियो लाइक कर दिया करो। कई बार देखो ट्वेल्व व्यू होते हैं वीडियो शुरू होते ही और लाइक एक दो ही होते हैं, है ना। चाहे आप लाइक करो वीडियो को चाहे नहीं करो, बट लाइक का बटन दबाने से मेरा हौसला तो बढ़ा ही सकते हो ना एटलीस्ट। तो मैं आज एक हफ्ते बाद वीडियो नहीं तो मैं एक दो दिन बाद वीडियो डाल देती हूँ, बनाती रहती हूँ, है ना? ताकि आ, मैं मर मुट जाऊँ कभी तो मुझे लोग तो याद तो करेंगे, कोई सीख के कोई दुआएँ तो देगा मुझे। बट वही है ना अब मेरा हौसला थोड़ा कम होता जा रहा है, पता नहीं क्यों थोड़ा नेगेटिव हो गई हूँ कि आ, कोई मेरी वीडियो को लाइक नहीं कर रहा, कितने व्यू होने चाहिए, कितना मतलब अच्छे से मैं पेंटिंग सिखाती हूँ, पर कोई रिस्पॉन्स नहीं देता ना, तो मन ख़राब सा हो जाता है। अब ये देखो फूल सूख चुका है, तो उसके ऊपर मैं फाइनल टच आउटलाइन दोबारा कर रही हूँ, क्योंकि पहले जो ये आउटलाइन की थी तो वो नीचे वाइट से मिक्स होके पिंक हो गई थी, है ना। अब थोड़ी रेडिश, रेड में हल्का सा ब्लैक कलर मिला के मेहरून सी शेडिंग आउटलाइन की है मैंने। तो आपसे रिक्वेस्ट है, लाइक कर दिया करो, शेयर कर दिया करो, और ऑनलाइन क्लास ज़रूर लगाओ आप। आप पैसों को मत देखो कि चार हज़ार बहुत ज़्यादा है। पहले तो मेरे से एक घंटा व्हाट्सएप पे मैसेज करते रहते हो क्या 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 प्रोसीजर है, आ, किस कितनी मतलब डिज़ाइन सिखाओगे, कैसे है, टाइमिंग क्या है, इतना कुछ पूछने के बावजूद आखिर में आप ये लिख देते हो मेरे पास तो इतने पैसे नहीं है देने को। देखो अगर आपको कुछ पाना है तो खोना तो पड़ेगा ही ना। आजकल देखो मैं भी फ्री में सिखा दूं, चलो अब यूट्यूब पर तो सिखा ही रही हूँ, मुझे कौन सा इसको सिखाने के कोई पैसे मिल रहे हैं, बट मैं फ्री में सिखा रही हूँ। बट अब मैं सारा काम फ्री में नहीं कर सकती, क्योंकि जब मैं बाज़ार जाती हूँ मुझे अपने लिए कोई चीज़ लेनी होती है बच्चों के लिए, तो वो पहले पैसे मांगते हैं। फ्री में आजकल कोई कुछ नहीं देता है ना। तो इस तरह से आ, मैं इतनी वेल सेटल्ड भी नहीं हूँ कभी मैं जो है ना मतलब दान कर सकूँ, फ्री में सिखा सकूँ। तो जितना मुझे दसवंद लगता है कि जितनी मेरी हैसियत है तो मैं उतना तो देखो कर ही रही हूँ। जैसे अब ये सिखा रही हूँ अपनी तरफ से, जो मेरे को बाबा जी ने अगर गुण बख्शा है मैं उससे कमा के अपना घर रोजी रोटी चला रही हूँ, तो उस उससे मैं कुछ ये फ्री में आपको सिखा भी रही हूँ, है ना। तो मेरे से जितना हो सकता है मैं कर रही हूँ। बाकी बहुत ज़्यादा मैं फ्री में या आपसे फ़ीस कम कर दूँ या आपको फ्री में सिखा दूँ, सॉरी इसके लिए मुझे आ, वो मत किया करे कंपेल। तो चार हज़ार कोई बहुत बड़ी रकम नहीं है जिससे कि आपको जो है आप पैरों पर खड़े होने के लिए आपको आ, कोई रास्ता नज़र आए, आपको कोई हेल्प करेगा। तो उसको भी सिखाने के लिए बारह आपको क्लासेस देनी है और बोल बोल कर बताना है, समझाना है, उसका भी दिमाग लगता है, उसका भी टाइम स्पेंड होता है, है ना। तो और मेरे पास इतने कोई ऑनलाइन में स्टूडेंट नहीं होते कि एक आधा फ्री में भी, क्योंकि दो, तीन, चार, पाँच हद इतने मुश्किल से होते हैं, है ना? और आजकल आपको पता है कितना महँगाई का दौर है, कितनी महँगी महँगी बच्चों की पढ़ाइयाँ हैं, कितने खर्चे हैं, आप अपने खर्चे ही पूरे नहीं हो पाते, है ना? तो हर कोई, हर किसी की कोई ना कोई समस्या होती है, कोई किसी तरह से, कोई किसी तरह से। बाकी मेरे हिसाब से तो जो है ना, अपने खर्चों में कटौती करके अगर आपको कोई सीखना है तो सीखना चाहिए। बाकी आपकी मर्ज़ी है, मैं आपको कुछ नहीं कह सकती कि आपकी मर्ज़ी है। आ, और जो है बस यही कहती हूँ कि फ्री मत बैठो, कुछ ना कुछ करते रहो। अब मेरे दो तीन घंटे देखो वीडियो चढ़ाने में ही लग गए, लेकिन आगे से कोई रिस्पॉन्स नहीं आएगा तो मुझे बहुत दुख होता है, सच में बहुत दुख होता है। और अब तो जैसे ऐसे लगता है कि भी इतनी मेहनत भी करती हूँ तो नेगेटिव ख्याल आने लग जाते हैं। और बस अब ये वीडियो की वॉइस पूरी होने वाली है, दो मिनट रह गए, सात मिनट की वीडियो की मैं वॉइस डाल चुकी हूँ और धीरे धीरे बस फटाफट हो जाए, फिर एक मिनटों में फटाफट बर्तन साफ़ करूँगी, झाड़ू पोछा लगाऊँगी, नहाऊँगी और फिर धीरे धीरे अपना जो है ना काम में मसरूफ़ हो जाऊँगी। और जल्दी से जल्दी पेंटिंग के सूट्स के ऑर्डर ऑर्डर डालो, ज़रूरी नहीं है कि महँगे सूट बनवाने हैं। तीन हज़ार मेरा स्टार्टिंग प्राइस है विद दुपट्टा, आप एटलीस्ट तीन हज़ार तक का भी बनवा सकते हो। और बिना दुपट्टे के बनवाना चाहो तो पंद्रह सौ स्टार्टिंग प्राइस है, आप बनवा सकते हो। और मुझे काम दो, मुझे काम की ज़रूरत है और ऑर्डर दो, है ना। अब मेरे पास जो है ना फ्री हूँ मैं, एक दो सूट ही पड़े हैं, तो आप जल्दी से जल्दी वीडियो देखते ही मुझे ऑर्डर करो, है ना। और कलर बताओ, डिज़ाइन बताओ, मैं सुंदर से सुंदर, जब बंदा फ्री होता है ना तो बढ़िया काम करके देता है, क्योंकि उसके पास बहुत टाइम होता है। तो आप जैसी ये वीडियो देखो तो मुझे ऑर्डर कर सकते हो सूट के, है ना। तो मुझे भी खुशी होगी और मैं भी अगर मेरे पास काम आता रहेगा और सिखाने की वीडियो डालती रहूँगी। और अब मेरा मेरा, मैं ये सोच रही हूँ कि ये तो मेहनत का काम है, कई बार होता है मेरे से नहीं, तो मैं अब प्रिंटेड और एम्ब्रॉयडरी वाले रेडीमेड सूट्स जो है वो भी सोच रही हूँ वीडियो बनाने की, वो भी सेल किया करूँ। अगर आप एग्री हो तो मुझे बताओ कि मैं वो वीडियोस डालूँ सूटों की, है ना। तो वो भी सूट्स मैं धीरे धीरे शुरू करती हूँ। और एक मुझे फैमिली व्लॉग के लिए बहुत मैसेज आते हैं कि आप अपनी लाइफ के बारे में बताओ या फैमिली व्लॉग बनाओ। मैं इतनी बड़ी हस्ती तो है नहीं कि मेरे व्लॉग्स देखेंगे, ऐसा सोचती हूँ मैं, लेकिन अगर आप कहते ही हो तो मैं ज़रूर बनाऊँगी। तो कमेंट करके बताओ कि मैं अपना व्लॉग वीडियो बनाऊँ ना बनाऊँ। Okay friends, bye bye, see you. Message किया करो, कमेंट किया करो, ऑनलाइन क्लास लगाओ, खुश रहो। God bless you, bye bye, bye bye.